वेलकम चिल्डरन क्लास 10 हिंदी का 2022-23 में जो एक्जाम देने वाले हैं बोड का तुम्हारे यां कौन-कौन से क्वेस्चन आ रहे हैं अगर ये वीडियो देख लिया तो 100% मार्क्स तुम्हारे पके हैं एक सेकेंड के लिए भी वीडियो को मिस मत करना चिल्डरन आगे आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें आपके एक लाइक से आपके एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन बढ़ता है तो चिल्डरन आज जो मैं बात कर रहा हूं आपसे वह हिंदी की बात कर रहा हूं कोर्स एक ही आपका जो पेपर होगा वो असी नंबर का होगा ट्वेंटी माक्स का आपका जो स्कूल वाले जो कराएंगे ठीक है तीन घंटे का आपको टाइम मिलेगा इस प्रसंद पत्र में दो खंड है खंड कर और खंड कर ठीक है बहुवी कल्पी या कर्मा नुसार लिखिया अगर कोशिश करना है मतलब कि पहले क्वेस्चन को ले लो फिर दूसरे क्वेस्चन को ले लो उस तरह से आप लिखेंगे ठीक है खंड कम है 10% है और 10% है 49 ठीक है तो यह सब ज़्यादा जरूरी नहीं है आप में बात कर लेते हैं मुद्दे में पहले एक unseen passage आता है इस तरह का इस तरह का unseen passage आयेगा उस unseen passage को पढ़के आपको questions को answer करना है ठीक है जो कि आप करते आयो आपने 9th में भी किया था question पहले एक unseen passage आया उसके बाद वो पढ़के आपने फिर उसके बाद एक पध्यांस दिया हुआ है ठीक है पहले आप उसको कर लोगे फिर आप इसके answer दो कर ठीक है so mcq की form में यह questions आपको दिये गए इसके बाद अगर मैं बात करूँ इसके बाद आगए हैं आपके हैं mcq questions ठीक है multiple choice निर्देश रचना के आधार पर वाकी भेद पर आधार पांच बहु वेकल प्रसनों मैंसे किनी चार के यानि कि पांच दिये जाएंगे पांच मैंसे आपको चार करना है ठीक है तो एक एक नंबर आपको इसका मिलेगा इसके बाद आपको आया है match the columns column एक को column two के साथ समुलित करिए यह fifth question है इसी में निर्देश अनुशार वाच पर आधार पांच बहु वेकल पर प्रसनों मैंसे किनी चार आप फिर से पांच दे दिये इन मैंसे आपको चार questions का answer करना है जिल लोगों को लग रहा था mcq questions नह पर हर chapter के mcqs डाल दिये हैं चिल्डन इसके अलावा अगर आपको Hindi English math science social science हर subject का sample paper देखना है किस तरह के questions paper आ रहे हैं क्या competitive based questions आ रहे हैं तो उसके लिए आपको एक app बता रहा हूं यह app बिल्कुल free of cost है ठीक है play store से अभी download कर लेना इसका कोई पैसा नहीं लगेगा इस प लिंक है वो मैंने description में डाल दिया है और pin भी कर दिया है तो आज ही इस app को download कर लेना class 6 से लेके class 12 के बच्चों के लिए यह जो app है बहुत जादा helpful रहे हैं आगे बात करूं तो फिर से देखो फिर से 5 mcq आगे उसमें से 4 तो बार बार आप देख रहे हो mcq questions भरे पड़े ठीक है mcq फिर आगे तो टोटल जो है 20 mcq बार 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 आ रहे हैं इसके बाद गध्यांस पर आधारित बहु विकलिव है प्रस्म एक गध्यांस दे दिया आपको पढ़ने के लिए और उस गध्यांस के बाद हालदार की साहब क्या हालदार साहब क्या सूच कर दुखी ह तो इस तरह का questions आ गया और उसका फिर आपको mcq करना होगा ठीक है फिर निम्लिकित पध्यांस पर आधारित बहु विकलिव कितने भाई साब mcq चले आ रहे हैं 30 mcq होगे होंगे स्टार्टिंग से लेके अब तक ठीक है तो भाईया mcq questions पर बहुत जादा इस बार focus करना है और question answer पर focus करना है यह दो चीजे हैं हर chapter के question answer पढ़ लेना और हर chapter के mcq कर लेना दोनों आपको हमारे चैनल question answer आपको हमारे English Baba चैनल पर मिल जाएंगे mcq आपको हमारे question answer चैनल पर मिल जाएंगे ठीक है इसके अलावा यह हैं आपके किनी 3 में से 2% का उत्तर देना है 50-60 सब्द में तो इसका भी आप इस तरह से माता क्या चल से ठीक है यहां से वह आप दे सकते हो एक और तीन प्रसनों का उत्तर देना है चार में से तो आपके जो short questions है वह इस तरह से आ जाएंगे दोनों ही books से आपके ठीक है और इसके बाद निम लिखित में तीन विश्यों मे जो एप का link है वो मैंने description में डाल दिया है पिन भी कर दिया है बिल्कुल free of cost है आपको सारे sample people मिल जाएंगे आप किसी भी question का answer देख सकते हैं और यह सब आपको मिलेगा free of cost मिलते हैं अगले वीडियो